क्या निकाह के बाद राखी सावंत ने करवाया अपना धर्म परिवर्थन राखी सावंत बनी फातिमा और इंज हिजाब में आई नजर क्या राखी ने अपना लिया है इसलाम वेल क्या है पुरा मामला आए जानते हैं फर्स्ट इंडिया फिल्मी किस रिपोर्ट में फिल्बिक बोस की एकस कंटेस्टन्ट और ड्रामा क्वीन राखी सावंत अपनी सीक्रेट निकाह को लेकर लगातार सुरख्यों में हैं इसके बाद से ये बात निकल कर सामने आई कि उनका नाम निकाह के बाद बदल कर फातिमा रख दिया गया है अब आक्टरस ने हिजाब पहने हुए अपना वीडियो शेर किया है जो की खुम वाइरल हो रहा है दरसल राकी सावन्थ ने सोशल मीडिया प्लैटफॉर्म इंस्टाग्राम पर अपना एक नया वीडियो शेर किया है इसमें वो हिजाब पहने नजरा रही है वीडियो की शुरुआत में राकी सावन्थ औरेज रंग का हिजाब पहने नजरा रही है साथ ही वो आदिल दुरानी के साथ मस्ती करते हुए भी दिखाई दे रही है इससे पहले भी इस्टाग्राम अकाउंट पर ही राकी ने अपने और आदिल की शादी का खुलासा मैलर्च सर्टिफिकेट के जरिये किया था विल जिस तरह से निकाँ के खुलासे के बाद राकी सावंत ने ये वीडियो शेर किया है उस पर डाले आप भी एक नजर और साथ ही देखे किस वीडियो पर लोगों का क्या कहना है इतना ही नहीं शनिवार शाम राकी सावंत को मुंबई में देखा गया था राकी को पेपराजी ने स्पॉर्ट किया और उससे उनके निकाह के बारे में पुछा पेपराजी से बात करते हुए राखी फूट फूट कर रोणने लगी और उनोंने कहा कि अभी तक मेरी मा को नहीं मालूम है अभी कल मेरी मौसी और मामा और खांदान के लोग को पता चला है सब लोग बोल रहे हैं कि मम्मी तक ये खबर नहीं पहुचनी चाहिए लेकिन मम्मी होश में आ जाएगी और ये खबर सुनेगी तो पता नहीं क्या असर होगा उस पे क्यू है मेरे नसीब में इतना दर वही राखी सावन के निकाह के बाद लोगों ने उनकी शादी को लव जिहाद से भी जोड़ा और कई लोगों ने उन्हें जम कर ट्रोल भी किया इतना ही नहीं फर्स इंडिया फिल्मी ने राखी सावन से एक्स्लूजिव बातचीत की थी जहां पर लव जिहाद को लेकर उनसे सवाल पूछा गया था हाला कि इस सवाल का जवाब देते हुए राखी सावन ने एक शौकिंग बयान दिया और वो आदिल खान की जम कर तारीफ करते हुए नजर आई क्या कहा उन्होंने आप खुजी सुने लव आदिल लव मी लॉट आदिल मुझे एक पल नहीं चोड़ रहे सच मानिया है मैं जूट में बोल अभी भी वो आ रहे मुझे मिलने के लिए कल रासको भी मेरे साती थे हर फल मेरा ख्याल रख रहे लेकिन पता नी क्यूं मुझे नहीं अपना रे शाधी और निकाह होने बिल्कुल जब आप मर जाते हैं तो एक बॉड़ी होती है तो हिंदू मुस्लिम स्विक ऐसा कुछ होता नहीं है मुझे लगता है कि मैंने और आदिल ना सचा प्यार किया है हमने शादी करी है मुझे इतना पता है कि मैं लड़कों के साथ घूम नी सकती हूं और बगहर शादी के मैं शारीरी रिलेशन नहीं बना सकती हूं मैं हराम नहीं कर सकती हूं मैंने हलाल किया है हराम करूंगी तो इश्वर मौत मेरी हो जाएगी तो इश्वर मेरे को नर्क में डाल देगा तो इसलिए मैंने हलाल किया है शादी करके उनके साथ घर बसाई हूँ घर में आम लोग साथ में रहते हैं मैंने मुसलिम में उर्ग में हराम हलाल होता है तो मैं हलाल में हूँ हलाल में उनकी बीवी हूँ बहुत ऐसी चीज़े हुई है जो पता नहीं वो मुझे क्यों नहीं आपको बहुत सारी चीजे मेरी बिग बॉस में जाने के बाद नहीं करनी चाहिए थी जो आपने करी है जो मेरे पास सारे प्रूफ है लेकिन मैं मेडिया को नहीं दूँगी आपकी इज़त मेरी इज़त है आप अल्ला को जवाब दीजिए बस अगर आप यते हाँ अल्ला हुआ अकबर तो मैं भी अल्ला हुआ कहती हूँ और मैं भी नमास बनना शुरू कर दिया है मैंने और मैं बहुत विश्वास रखती हूँ कि वो मुझे जरूर अपना लेंगे समाज में लोग मुझे जरूर मेरे पती से इज़ट दिलुआएंगे मुझे मेरे पती से कोई शिकायट नहीं कोई कुछ सी भी मुझे कन्पलीन नहीं है वो मुझे बेंसिया प्यार करते हैं मुझे पता है और आदिल बहुत अठी नेक इंसान है और किसकी बातों में आके यह कर रहे मुझे नहीं मालूम है विल जिस तरह से राकी सावंत का यह नया वीडियो सामने आया है जिसमें वो हुझाब पहने हुए नजर आ रही है उसे देखने के बाद आपको क्या लगता है क्या वाकई राखी सावंत ने धर्म परिवरतन करा लिया है क्यूंकि कई लोग राखी के निकाह के बाद इसी तरह के कमेंट्स कर रहे हैं अब ऐसे में इस पर आपकी क्या राय है हमें इस व्डियो के लिचे कमेंट में ज़रूर बताएं साथ ही अगर आपकी वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेर भी ज़रूर करें एंटेटेंट्मेंट की दुनिया से जुड़ें हर एक लेटिस्ट कमरों से अपड़ेटे रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलें